गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की एक वेबसाइट है नेशनल career सर्विस नाम से, और दिल्ली गवर्नमेंट ने भी एक वेबसाइट लॉन्च की थी जिसके बारे में मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ। बेसिकली दोनों जो है job हंटिंग वेबसाइट है। अगर आप Work from Home ढूंढ रहे हैं, अगर आप Naukari ढूंढ रहे हैं, तो आज के इस वीडियो में हम इन दोनों वेबसाइट का रिव्यू करने वाले हैं कि क्या job मिलती है या नहीं मिलती है। तो मैं अभी आप लोगों को इन दोनों ही वेबसाइट के अंदर ले जाके दिखाने वाला हूँ और सर्च प्रोसेस क्या रहने वाला है और कैसे job ढूंढी जाती है, क्या प्रॉब्लम्स है इसमें और आपको क्या अप्रोच रखनी चाहिए, वो सारी चीज़ें आप लोगों को बताऊंगा। मेरे सभी दोस्तों के लिए जो अभी job ढूंढ रहे हैं, जो job करना चाहते हैं, उनके लिए ये वीडियो मैंने बनाया है। इस वीडियो को लास्ट तक देखें। तो दोस्तों, पहली बार अगर आप चैनल पे आए हैं तो चैनल को Subscribe करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि इसी तरीके के वीडियो जब भी हम लेके आए आपके पास सबसे पहले पहुंचे। तो चलते हैं दोस्तों मेरी कंप्यूटर स्क्रीन पे और मैं आपको वहीं सारी चीज़ें बता देता हूँ। तो आ चुके हैं दोस्तों कंप्यूटर स्क्रीन पे। यहाँ पे मैं आप लोगों को बताता हूँ कि दो वेबसाइट है, NCS यानी कि नेशनल career सर्विस है, इसके बारे में मैं बताऊँगा आपको। और ये दिल्ली गवर्नमेंट ने ये वेबसाइट कुछ समय पहले पिछले साल एक्चुअली लॉन्च की थी, रोज़गार बाज़ार नाम से, jobs.delhi.gov.in। दोनों के बारे में बात करेंगे। NCS के बारे में पहले बात करते हैं, जो कि सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से यानी कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ से लॉन्च की हुई वेबसाइट है, जहाँ पे आप लोगों को काफ़ी सारी job ओपनिंग्स देखने को मिल जाती है। Work from home job भी है, पार्ट टाइम job भी मिलती है, कॉन्ट्रैक्चुअल बेसिस पे जो job है वो भी मिल जाती है। अभी मैं आप लोगों को क्लियर बताता हूँ कि ये जो job मिल रही है वो रियल है या ऐसे ही दिखाने के लिए job डाल दी गई है। क्योंकि जो मुझे क्वेश्चन आया था आप लोगों की तरफ से वो ये आया था कि ये जो NCS है, जो कि नेशनल career सर्विस जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने लॉन्च की है, क्या इसमें सच में लोगों को job मिलती है या ऐसा ही है ये। अभी आप देखेंगे कि यहाँ पे अलग अलग स्टेट से रिलेटेड जो भी job ओपनिंग्स है वो यहाँ पे आप लोगों को दिखा रहा है। जैसे असम में 590 वैकेंसीज़ है, दिल्ली में 5000 कुछ वैकेंसीज़ है, महाराष्ट्र में 7000 वैकेंसीज़ है और अलग अलग स्टेट से रिलेटेड जितनी भी वैकेंसीज़ ओपन है ये दिखा रहा है। इसके अलावा यहाँ पे इन्होंने ये भी बताया गया कि कितने जॉब सीकर्स है, कितने एम्प्लॉयर्स है। तो आप देखेंगे कि मतलब लाखों में तो यहाँ पे जो एम्प्लॉयर्स देने वाले, मतलब जो यहाँ पे job देने वाले वो लाखों में है और जो यहाँ पे job ढूंढने वाले हैं वो करोड़ों में है। तो ये अभी आप कह सकते हैं कि इंडिया की सच्चाई है। तो इसी वजह से कंपटीशन बढ़ता है और मतलब ज़्यादातर अपॉर्चुनिटी मिल नहीं पाती। बट खैर मैं आपको दिखा देता हूँ पहले ये कैसे काम करता है उसके बारे में, इसकी अच्छी और बुरी बातें करेंगे क्या है। मान लो आपको दिल्ली में job ढूंढनी है तो मैंने दिल्ली पे क्लिक किया। दोस्तों आप अपने स्टेट के हिसाब से जो भी जॉब ओपनिंग्स निकलती है वो यहाँ पे सर्च कर सकते हैं। दिल्ली पे क्लिक करने के बाद दोस्तों आप देखेंगे ये पेज ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पे ये पूछेगा कि भाई आपको स्किल क्या आती है। जैसे मान लो आपको डेटा एंट्री आती है, मतलब आप टाइपिंग अच्छे से कर लेते हैं, तो आपने डेटा एंट्री लिखी यहाँ पे। हालांकि डेटा एंट्री से रिलेटेड जो Online job मिलती है वो ज़्यादातर फ्रॉड होती है, बट यहाँ पे भी चेक कर लेते हैं कि फ्रॉड मिल रहा है या फिर सही मिल रहा है। तो डेटा एंट्री हमने सर्च की, उसके बाद हमने यहाँ पे सिटी दिल्ली डाला हुआ है, तो यहाँ पे आप देखेंगे डेटा एंट्री से रिलेटेड जो job कंपनीज दे रही है वो यहाँ पे आ गया है। मतलब ये कोई कंपनी है कैशकस टेक्नोलॉजी, ये यहाँ पे डेटा एंट्री से रिलेटेड job दे रही है। और मैं ये नहीं कह रहा कि सिर्फ यहाँ पे डेटा एंट्री job ही मिल रही है, यहाँ पे आप लोगों को अगर कोई भी स्किल आती है अपनी स्किल यहाँ पे लिख दीजिए कीवर्ड के तौर पे, उस तरीके की job आपको ये ढूंढ के दे देगा। जैसे मान लो यहाँ पे सेल्स की job हमने ढूंढी, सेल लिखा तो जो भी सेल्स से रिलेटेड jobs है वो आप लोगों को ये दिखा देगा, राइट। सो अलग अलग कंपनी से रिलेटेड ये job है। जैसे मान लो ये सीसस टेक्नोलॉजी ने कुछ यहाँ पे job डाली है तो हम इस पर क्लिक करते हैं दोस्तों, ठीक है। हमने दोस्तों इस पर क्लिक किया तो ये यहाँ पे पूरा पूरा मैक्सिमम आ गया, मतलब क्या क्या रिक्वायरमेंट वगैरह है, कब job पोस्ट हुई है। तो जो job पोस्टिंग हुई है वो 3 जनवरी को पोस्ट हुई है 2021 को, रिसेंट की पोस्टिंग है। नंबर ऑफ ओपनिंग्स 2 है। मैक्सिमम salary जो मंथली है ये 7,000 रुपये दे रहे हैं। अब देखिए आप 7,000 रुपये की job है, मतलब ये एक इंटर्नशिप है, ये फुल टाइम job भी नहीं है, एक इंटर्नशिप है इस कंपनी में, जो अगर किसी को अप्लाई करना है तो वो कर सकता है। मतलब यहाँ पे 12th पास की रिक्वायरमेंट है मिनिमम, कॉन्ट्रैक्चुअल बेसिस पे है। हो सकता है आपको पार्ट टाइम या घर से भी करने को मिल जाए कोविड के चक्कर में, और कोई यहाँ पे एक्सपीरियंस नहीं है तब भी आप कर सकते हैं। तो किसी को अप्लाई करना है तो वो डायरेक्टली अप्लाई कर सकता है। इस तरीके से आप यहाँ पे आके देखेंगे तो कई सारी आप लोगों को job ओपनिंग्स यहाँ पे मिल जाती है अलग अलग फील्ड से रिलेटेड, चाहे वो ग्राफिक डिज़ाइनिंग हो, चाहे टेली सर्विसेज हो, चाहे बिजनेस डेवलपमेंट हो। सो मैं यही कहूँगा, मतलब अगर मैं पहली बार देख रहा हूँ तो मुझे लग रहा है कि सब कुछ ठीक चल रहा है। सो देखो यार, मैं एक न्यूट्रल होके मतलब अगर लॉजिकल बात करूँ ना तो सिंपल सी बात है कि इंडिया में job ढूंढने वाले तो हज़ारों लाखों है और जो job देने वाले हैं वो बहुत कम है। तो कंपटीशन का सामना आपको हर जगह करना पड़ेगा, चाहे आप ये वाली वेबसाइट यूज़ करें या दिल्ली गवर्नमेंट की वेबसाइट यूज़ करें। यूज़ करना सेम है, मतलब दोनों का जो आप कहेंगे कि बेस है वो सेम है, दोनों एक ही तरीके से काम करती है। यहाँ पे भी अगर आपको job चाहिए तो आप जाके job ढूंढ सकते हैं, बट ये दिल्ली के लोगों के लिए है, बाकी लोगों के लिए नहीं है। जो दिल्ली के आसपास रहते हैं उन लोगों के लिए ये है। तो अगर आप job ढूंढ रहे हैं दोस्तों, किसी भी तरीके की job ढूंढ रहे हो, चाहे Work from Home हो, After 12th हो, पार्ट टाइम ढूंढ रहे हो, तो मैं आपको यही सजेस्ट करूँगा कि आप इन प्लेटफॉर्म पे अप्लाई कर दीजिए। आपको जो भी अपॉर्चुनिटी मिलती है, यानी कि यहाँ पे अप्लाई करने का ऑप्शन मिल रहा है, अप्लाई कर दीजिए। ज़्यादा से ज़्यादा jobs में अप्लाई करें। कई कई केसेस में ये भी देखा गया है कि यहाँ पे HR के नंबर भी दिए हुए हैं, तो आप उनसे भी बात कर सकते हैं। मतलब मेरा कहने का यही पॉइंट है कि ज़्यादा से ज़्यादा आप जब यहाँ पे ट्राई करोगे job पाने के लिए, तभी आपको job मिलेगी इंडिया में, वरना job नहीं मिलेगी। मतलब लोगों को लगता है कि जब हम कॉलेज पूरी कर लेंगे या 12th पूरी कर लेंगे तो कोई हमें आसानी से job दे देगा, बट ऐसा नहीं होता है दोस्तों। इंडिया में हो, हाथ पैर मारने पड़ेंगे तभी job मिलती है। तो मेरा काम है आप लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा लॉजिकल चीज़ें बताना job ढूंढने की, क्योंकि लोग जब मार्केट में job ढूंढने जाते हैं ना, उनकी अप्रोच ही गलत होती है। तो अपनी अप्रोच ये रखें कि आप ज़्यादा से ज़्यादा अप्लाई करें तभी आपको job मिलेगी। बट कुछ चीज़ों की सावधानी रखें, जैसे आप किसी को पैसे ना दें job लगवाने के, क्योंकि बहुत सारे लोग फंस जाते हैं, बहुत सारे लोगों का फ़ायदा उठाया जाता है। उनको ये बोला जाता है कि भाई आप मुझे 5,000 दो, मैं आपकी 50,000 रुपये वाली job लगवा दूंगा। या कोई कहता है कि भाई मुझे आगे सेटिंग करनी है, उसके लिए 20,000 रुपये दे दो, मैं आगे सेट करवा के तुम्हारी job लगवा दूंगा। उन सब चीज़ों में मत पड़ो। बट यहाँ पे जो रेगुलर तरीका है, मतलब अगर आप यहाँ से job ढूंढते हो तो कोई आपसे यहाँ पे पैसे नहीं मांगेगा। आप अप्लाई करते हो, वो आपको मेल करेंगे कि आप इंटरव्यू के लिए आ जाओ, आप इंटरव्यू में सिलेक्ट हो जाओ तो आपकी job लग जाती है। यही सिंपल तरीका है, आपको कोई पैसा नहीं देना है job ढूंढने के लिए, ठीक है। तो इस चीज़ का ध्यान रखिए दोस्तों। ये दो वेबसाइट थी, लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में डालूंगा, आप जाके चेक कर सकते हैं।
तो उम्मीद करता हूं दोस्तों आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो लाइक करें। किस तरीके के वीडियोस आप फ्यूचर में चाहते हैं वो नीचे कमेंट बॉक्स में लिख के बता सकते हैं। मैं आप लोगों से जल्दी अगले वीडियो में मुलाकात करता हूँ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।